Mi Pad 5 series तीन साल के बाद फाइनली Xiaomi ने mipad series 5 के साथ वापसी की है। एंड्रॉयड टैबलेट का मार्केट शेयर इतना अच्छा नहीं है due to lack of hardware updates and software optimization. पहले के टाइम पे एप्पल के आईपैड को कंपटीशन देने वाले कोई भी एंड्रॉयड टैबलेट नहीं थे। हाल ही में Xiaomi ने mi Pad 5 series को लॉन्च कर दिया है, तो क्या ये आईपैड को टक्कर देगा? तो दोस्तों आज मैं mi Pad 5 Pro का इन डेप्थ रिव्यू बताने वाला हूँ, जो कितने प्रोडक्टिव है और एंटरटेनिंग है ये इस वीडियो में देखेंगे। मेरा नाम milan है और आप देख रहे हैं techiestreet. और जैसे कि आपको पता ही है, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट सबसे पहले हमारे चैनल में ही देखने को मिलते हैं और ऐसे आगे भी लेटेस्ट टेक अपडेट सबसे पहले देखने के लिए हमारी टेक टीम को सब्सक्राइब करके ज्वाइन कर लीजिए और बेल आइकन को दबा के ऑल कर दीजिए ताकि आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के ऑसम अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया टेक वीडियो अपलोड करते हैं। और दोस्तों मैंने mi pad 5 Pro का ऑलरेडी Unboxing बता दिया, अगर नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर कार्ड में मिल जाएगी, जरूर से देख ले। तो सबसे पहले mi pad 5 Pro के डिज़ाइन और बिल्ड की बात करते हैं। To be honest it looks too much like an iPad Pro. आप डिज़ाइन देख लो या तो फिर MIUI का यूज़र इंटरफेस देख लो, सब कुछ iPad Pro से सिमिलर देखने को मिल जाता है। Mi Pad 5 Pro में मेटल की फ्रेम मिल जाती है जो CNC metal cutting process से बनी है, which makes the overall looks and feel a bit more refined. लेकिन यहाँ पे एक ड्रॉबैक भी है, फ्रेम की जो एज है वो ज़्यादा शार्पर दी गई है, जो टेबलेट को होल्ड करने में थोड़ा डिस्कम्फर्ट महसूस कराती है। ऐसा मैंने अब तक किसी भी टेबलेट में नहीं देखा है। रियर डिजाइन देखे तो टिपिकल Xiaomi के 11 सीरीज जैसी देखने को मिलती है और इंडिया में 11X की जो सीरीज़ है वैसे देखने को मिलती है। सेम ही कैमरा मॉड्यूल यहाँ पे देखने को मिल जाएगी और बॉटम में भी Xiaomi का लोगो दिया है और बैक प्लास्टिक का मिल जाता है जो मैट फिनिश दिया है, यानी ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी डिसेंट मिल जाती है। एक और ड्रॉबैक है, पेड में 3.5 mm ऑडियो जैक नहीं मिलता है, specially as a entertainment device. और एक ड्रॉबैक है, USB-C port मिलता है, लेकिन ये वीडियो आउटपुट और हाई स्पीड डेटा ट्रांसफर को सपोर्ट नहीं करता है, यानी आप अगर केबल से डेटा पीसी में ट्रांसफर करना चाहेंगे तो इसके थ्रू नहीं होगा। तो ये भी एक डिसअपॉइंटिंग बात है, at least data transfer support तो मिलना चाहिए। ओवरऑल डिज़ाइन और बिल्ड अच्छा है, वेट करीब 515 ग्राम्स का है और iPad Pro 11 इससे कंपेयर किया जाए तो जो 50 ग्राम्स से ज़्यादा है और थिकनेस 6.9 mm की मिल जाती है, जो iPad Pro में 5.9 mm की है। अब बात करते हैं mi Pad 5 Pro के डिस्प्ले की, जो टेबलेट के पॉइंट ऑफ व्यू से इसका मेन फीचर है, क्योंकि टेबलेट ज़्यादातर लोग एज ए मल्टीमीडिया या तो एंटरटेनमेंट डिवाइस यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे 11 इंच की IPS LCD display मिल जाती है और साथ में 120 हर्ट्ज की फास्ट रिफ्रेश रेट और 2K का रिजोल्यूशन मिल जाता है और it has a Dolby Vision certification and support HDR content too. और ये सच है, प्रैक्टिकली भी इस टैब में ज़्यादातर ऐप्स में HDR content play कर सकते हैं, जो मुझे अच्छी बात लगी।
लेकिन यहाँ पे भी एक ड्रॉबैक है, मैक्सिमम ब्राइटनेस लेवल 485 नीट्स का ही मिलता है, जो डिसअपॉइंटिंग बात है। ये बात सही है कि mi pad 5 सीरीज में विविड कलर्स मिल जाते हैं, लेकिन एक्चुअल एचडीआर कंटेंट देखने के लिए ज़्यादा ब्राइटनेस लेवल भी चाहिए, तो ये एक बड़ा ड्रॉबैक कह सकते हैं। लेकिन इसमें टू के रिजोल्यूशन मिल जाता है, one twenty hertz fast refresh rate मिल जाती है, तो ये एक प्लस पॉइंट कह सकते हैं। और यहाँ पे 8 स्पीकर्स मिल जाते हैं विद डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट, यानी कि ओवरऑल मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस इसमें बहुत ही ढासू मिलेगा। मल्टीमीडिया यूजर्स के लिए ये बेस्ट टैबलेट है, thanks to the premium display and the stereo audio sound. So Mi Pad 5 Pro is one of the best device for the mobile entertainment. Mi Pad 5 Pro के परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पे स्नैपड्रैगन की 870 चिपसेट मिल जाती है, जो फ्लैगशिप ग्रेड की चिपसेट है, सेवन एन एम प्लेटफॉर्म पे बनी है और ये एंड्रॉइड टैबलेट में सबसे बेस्ट चिपसेट है। यहाँ पे एंटू टू स्कोर भी करीब 7 लैक्स तक मिल जाता है। इवन हाई एंड गेमिंग इसमें हाई सेटिंग पे हाई फ्रेम रेट पे इजीली खेल सकते हैं, जैसे कि जेंशिन इम्पैक्ट, पबजी, बीजीएम, कोई भी गेम आप हाई सेटिंग पे खेल पाएंगे। इवन यहाँ पे 90 एफ पी एस सपोर्ट नहीं है इंडिया में बीजीएम में, लेकिन पबजी 90 एफ पी एस से खेल सकते हैं, वो एक बहुत ही बढ़िया बात है। It nearly achieved the best result that we have ever got on the Snapdragon 870 model. और Xiaomi ने कूलिंग कैपेबिलिटी को भी ऑप्टिमाइज किया है। गेमिंग में करीब 41-42 डिग्री तक टेम्परेचर रहता है, जो अच्छी बात है। अब यहाँ पे ओएस की बात करें तो Mi Pad 5 Pro MIUI 12.5 पे चलता है, जो बना है एंड्रॉइड 11 के ऊपर। और टेबलेट के लिए सभी ऐप्स को भी ऑप्टिमाइज करना पड़ता है, क्योंकि टेबलेट का गोल सिर्फ बड़ा स्मार्टफोन होना नहीं है, पैड के लिए software को ऑप्टिमाइज भी करना पड़ता है और मी ने ऐसा किया है। सभी ऑफिशियल ऐप्स को Mi Tab 5 के लिए ऑप्टिमाइज कर दिया है और साथ में कई सारी थर्ड पार्टी ऐप्स को भी ऑप्टिमाइज किया गया है, like such a displaying a square interface in the horizontal view. और टैब में आप मल्टीपल ऐप्स भी स्प्लिट स्क्रीन में ओपन कर सकते हो और एक साथ 4 विंडो भी ओपन कर सकते हैं as far as productivity concern. The MIUI 4 Pad obviously has a lot of features और साथ में mi pad 5 सीरीज के लिए एक्सेसरीज भी मिल जाती है, जैसे कि कीबोर्ड और स्टाइलस। यहाँ पे जो कीबोर्ड है वो पोगो पिन के साथ ही कनेक्ट कर सकते हैं, ब्लूटूथ सपोर्ट नहीं है और कीबोर्ड के साथ फिक्स एंगल में ही रख सकते हैं लाइक अ लैपटॉप। और ये कीबोर्ड प्रोडक्टिविटी वर्क के लिए काफ़ी अच्छा है और स्टाइलस पेन भी काफ़ी अच्छी और रिस्पॉन्सिव है। 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट स्टाइलस में मिल जाता है और स्टाइलस पेन को मैग्नेटिकली वायरलेस mi pad 5 में ही चार्ज कर सकते हैं, जो एक मिनट चार्ज करने पे 20 मिनट्स चलती है। ओवरऑल mi pad 5 सीरीज में software एक्सपीरियंस अच्छा रहेगा, लेकिन आप कोई भी ऐप रेगुलरली यूज़ करते हो आप पहले देख लेना कि वो mipad के लिए ऑप्टिमाइज है या नहीं। Mi Pad 5 Pro में बैटरी की बात करें तो 8600 एम एच की ह्यूज बैटरी मिल जाती है और बैटरी को चार्ज करने के लिए 67 वोल्ट का फास्ट चार्जर मिल जाता है। ओवरऑल बैटरी काफ़ी अच्छी है। हाई एंड गेम 2-3 घंटे खेलने के बाद, थोड़ा बहुत वर्क करने के बाद 28% ही बैटरी ड्रॉप होती है, जो अच्छी बात है। और 67 वोल्ट फास्ट चार्जर से बैटरी को 0 टू 100% करीब 73 मिनट्स में ही चार्ज कर सकते हैं।
Mi Pad 5 Pro के प्राइस की बात करें तो तीन वेरिएंट मिल जाते हैं, six one twenty eight, six two fifty six and eight two fifty six, जो फाइव जी वेरिएंट है। और आप प्राइस देख सकते हैं, हाईएस्ट वेरिएंट की जो प्राइस है वो करीब फोर्टी थाउजेंड वन हंड्रेड तक होती है, जो इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट की गई है। कंक्लूजन पे आए तो डिज़ाइन में बेस्ट है, बिल्कुल आईपैड प्रो सीरीज़ जैसा ही डिज़ाइन देखने को मिलता है। डिस्प्ले भी बेस्ट है with one twenty hertz fast refresh rate, लेकिन ब्राइटनेस लेवल इसका वीक पॉइंट है। हार्डवेयर में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मिलते हैं इसको, बैटरी भी अच्छी मिलती है, बस यहाँ पे software को थोड़ा ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ करना पड़ेगा, लेकिन वो तो अपडेट के साथ हो सकता है। ओवरऑल इस प्राइस में ये बेस्ट पैकेज है। तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं mi pad 5 Pro के बारे में, कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा और कौन सी प्राइस में इंडिया में लॉन्च होना चाहिए, मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। और दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी अपडेट सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करके हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए, ताकि लेटेस्ट टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेटेस्ट टेक अपडेट के साथ, तब तक के लिए thanks for watching and have a great day.